Welcome back to my Facebook live. और आज हम बात करेंगे एक बड़ी आ, हम स्टार्ट करने जा रहे हैं ऑनलाइन एकेडमी और FitnessPro अकेडमी के through we are starting nutrition course जो कि बेसिक कोर्स है। और ये कोर्स उन लोगों के लिए है जो कि डाइट के बारे में सीखना चाहते हैं। जैसे कि it's been like two years I been teaching at LUMS और वहाँ पे जितने भी लोग आते थे, स्टूडेंट्स आते थे सीखने के लिए कि जो Nutritionist है, कोचेज़ हैं, ट्रेनर्स हैं, वो घर पे रहते हुए उनको अब आने की ज़रूरत नहीं है। इस कोरोना में और इस पेंडेमिक में ये सिचुएशन हुई है कि अब यूनिवर्सिटी तो आपको पता है बंद है, कॉलेजेस बंद है और उसके खुलने के कोई चांसेस नहीं है। तो आप अपने सिक्स मंथ को, नेक्स्ट जो मंथ है उसको आप कोई प्रैक्टिकल नॉलेज लेने के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो जितने भी स्टूडेंट्स हैं मुझे फॉलो कर रहे होते हैं जो लाहौर में है, डिफरेंट सिटीज़ में, कराची में बहुत ज़्यादा लोग कहते थे मुदस्सर जो Nutritionist है कि हमने ऑनलाइन कोचिंग की सर्टिफिकेशन करनी है, मुदस्सर हमने आपसे सीखना है, Faisalabad से, लाहौर से। सो जो लोग now it's the time कि आप अपनी जो सर्टिफिकेशन है ऑनलाइन कर सकते हैं। आ, इस कोच इस सर्टिफिकेशन के अंदर क्या होगा, कैसे होगा, मैं आपको अभी आ, थोड़ा सा उसको बताता चलता हूँ और साथ में आप लोगों के कोई क्वेश्चंस हैं वो कमेंट्स के अंदर लिखते रहें। आ, ये सर्टिफिकेशन तीन जगह पे कवर करेगी। एक Nutrition की basic foundation, basic fundamentals diet के क्या हैं, डाइट प्लान कैसे बनाना है, क्लाइंट्स के साथ आपने कैसे कोचिंग को अपने इम्प्रूव करना है। आ, एक पार्ट जो है वो एक्सरसाइज का पार्ट है, फिज़िकल आपने एक्सरसाइज को कैसे मेंटेन करना है। फिर इसके साथ साथ आपने देखना है कि आपके क्लाइंट्स जो हैं वो डिफरेंट फेजेस से गुजर रहे होते हैं, क्लाइंट्स की टाइप क्या है। तो आप एज ए प्रोफेशनल इस फील्ड के अंदर आ तो जाते हैं, Nutritionist बहुत ज़्यादा बन जाते हैं, ट्रेनर बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन मसला ये है कि क्लाइंट्स को कैसे समझा जाए, उनको बेहतर कैसे गाइड किया जाए, उनकी साइकोलॉजी क्या है। बेसिकली आपने समझना है कि क्लाइंट की साइकोलॉजी क्या है, उसको कैसे इम्प्रूव करना है ताकि क्लाइंट या पेशेंट आपके साथ एक अच्छा रिलेशनशिप भी बिल्ड करे और उसकी इम्प्रूवमेंट भी हो, उसकी प्रोग्रेस हो, उसका वेट कम हो, उसकी हेल्थ बेहतर हो। तो इस कोर्स के अंदर जो कंटेंट है वो थोड़ा सा डाइवर्सिफाई है। उसके अंदर आ, एक पार्ट जो है वो डाइट से रिलेटेड है, फिटनेस, फिज़िकल फिटनेस से रिलेटेड है, then आपका मेंटल हेल्थ जो है उससे रिलेटेड है, रिलेशनशिप्स जो हैं विद your life, अपने क्लाइंट के साथ कैसे आपने रिलेशनशिप बिल्ड करने हैं, उसको हेल्दी कैसे करना है, उससे रिगार्डिंग आपको uh, इस कोर्स के अंदर मिलेगा। और एक बड़ी इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है, ये कोर्स बिगनर्स के लिए भी है। ज़रूरी नहीं है कि आप प्रोफेशनल आपका बैकग्राउंड हो, ज़रूरी नहीं है कि आप ट्रेनर ही हो। अगर आपने कभी न्यूट्रिशन साइंस का आपका बैकग्राउंड नहीं है तो आप भी ये कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। इससे ये होगा कि आपकी, अपने बच्चों की, अपनी फैमिली की हेल्थ और उनका जो लाइफस्टाइल है वो कैसे इम्प्रूव करना है, वो इम्प्रूवमेंट आपको अपनी हेल्थ इम्प्रूव करके मिलेगी।
इस टाइम क्योंकि कोरोना है, नेक्स्ट सिक्स सेवन मंथ या नेक्स्ट ईयर कोई पता नहीं कि यूनिवर्सिटीज़ कब खुलेंगी, पढ़ने का कैसे मौका मिलेगा। पूरी दुनिया में आ, पहले भी all over the world globally लोग ऑनलाइन सर्टिफिकेशन की तरफ जा रहे थे, अब उनको मजबूरन जाना पड़ेगा। तो उस सिचुएशन के अंदर ये बहुत अच्छा मौका है उन लोगों के लिए जो कि लाहौर नहीं आ सकते, जो कि डायरेक्ट आके नहीं पढ़ सकते, वो ऑनलाइन क्लासेस ले सकते हैं, वो ऑनलाइन पढ़ सकते हैं। और उसमें उनके कोई भी अस्सलाम वालेकुम सलाम, उनके कोई भी क्वेरीज़ हैं, मेक श्योर के WhatsApp के ऊपर माय नंबर इज़ गिवन, आप WhatsApp के ऊपर मुझे अपनी डिटेल सेंड कर दें। एट वीक का कोर्स होगा, उसके अंदर हमारी वीक के अंदर दो क्लासेस होंगी और दोनों क्लासेस का जो ड्यूरेशन होगा ऑलमोस्ट दो से तीन घंटे होगा। इसके अंदर थोड़ी सी प्रैक्टिकल असाइनमेंट्स भी होंगी। अगेन दो पार्ट होंगे। वन इज़ के आपकी फ़िज़िकल हेल्थ, आप घर पे रहते हुए कोरोना से कैसे फाइट आउट कर सकते हैं। अगेन डाइट को ख़ुद अपने ऊपर इम्प्लीमेंट करना, डाइट के कॉन्सेप्ट को समझना, अच्छी डाइट कौन सी होती है, डिफरेंट डाइट कौन सी होती है, उसको थोड़ा सा थारोली पढ़ेंगे। फिर उसके साथ साथ हम देखेंगे कि फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, इनके अंदर मैक्रो कंटेंट क्या होता है, क्योंकि आप गूगल यूट्यूब से पढ़ते हैं कि macro nutrients, micro nutrients, different type के आप चीज़ें पढ़ते हैं तो आपको आइडिया नहीं होता। तो इसके अंदर आपको पता चलेगा इस कोर्स के अंदर कि आप इन मैक्रो माइक्रो कंटेंट जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं फूड के अंदर, उसको कैसे आप अपनी रूटीन के अंदर ऐड करें, आपका इम्प्रूवमेंट, इम्यूनिटी बूस्ट हो, आपका वेट भी कम हो, आपकी हेल्थ भी इम्प्रूव हो। और डिफरेंट टाइप के जो मिथ्स हैं इस फिटनेस इंडस्ट्री के अंदर, हम उसको भी लेके चलेंगे, उसको भी डिस्कस करेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोग पूछते हैं कि सर इस तरह के डिफरेंट डाइट्स के जो मिथ्स हैं, अब ये वाली डाइट ठीक है, ये वाली डाइट ठीक नहीं है, तो उस सब को भी हम इसके अंदर मद्देनज़र रखेंगे। So make sure my link is given, WhatsApp के ऊपर अपनी डिटेल सेंड कर दें with your name, educational background और अपनी थोड़ी सी डिटेल के साथ, वो आपको एक फॉर्म आ जाएगा। दुआ में बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।